नमस्कार मैं हूँ सुर्भी सिंग और स्वागत है आपका हमारे चानल नेक्स्ट नाइन न्यूस पर जिहां सुनल श्रेटी बॉलिवट इंडस्ट्री के सबसे सफल कलाकार रहे हैं अब तक उन्होंने अपनी कई फिल्मों से हमें इंटर्चेन किया है लेकिन आज इस रिपोर्ट में हम सुनल श्रेटी की पत्नी माना श्रेटी के बारे में बात करेंगे आज इस report में हम आपको बताएंगे कि आखिर सुनल शेटी की पत्नी माना शेटी है कौन क्योंकि वो limelight से बड़ी ही दूर रहती है जिहां limelight से दूरी बना कर रखती है आज इस report में हम बताएंगे आपको कि कैसे सुनल शेटी और माना शेटी की love story स्टार्ट हुई और कितनी मुश्किलों भरी गुजरी है इनकी लव स्टोरी क्योंकि इन दोनों का धर्म लग था जिहां जहां माना शेटी एक मुस्लिम परिवार से तालुक रखती थी तो सनल शेटी हिंदू परिवार से तालुक रखते थे जिसके कारण शादी के लिए इनके परिवार ने मंजूरी नहीं दी थी जिहां 9 साल तक अपने परिवार को मनाते रहे उसके बाद आखिर कार इन्हें मंजूरी मिली और 1991 में इन दोनों ने शादी रचाली क्या है इनकी लव स्टोरी और आखिर क्या करती है माना शेटी इसके बारे में हम बात करेंगे लेकिन यहां नहीं आगे इस रपोट है बॉलिवूद आक्टर सुनल शेटी ने 90 के दशक में बॉलिवूद इंटरस्ट्री में कदम रखा था सुनल ने अपनी फिल्मों से फैंस के दिलों में खास जगर बनाई थी और उनके अंदाज को पसंद भी किया गया था आक्टर अब बॉलिवूद फिल्मों में कभी कम ही नजर आते हैं जिहां वे साउथ के बड़े बिजनसमान भी हैं और अपनी फैमली के साथ क्वालिटी टाइम बिताना पसंद करते हैं जिहां जिस रिपोर्ट में हम आपको उनकी वाइफ माना शेटी के बारे में बताने वाले हैं सनल शेटी की वाइफ माना शेटी है वो एक इंटर्प्रेनियर और शोशल वर्कर है रपोर्च की माने तो सुनल शेटी ने माना को सबसे पहले मुंबई के नेपियन सी रोड के एक पेस्टरी पैलस में देखा था वहां पर वे अक्सर अपनी दोस्तों समलने जाया करती थी माना के करीब जाने के लिए पहले सनल शेटी ने उनकी बहन ईशा से दोस्ती की इसके बाद दोनों की मुलाकात हो पाई जिहां कुछी मुलाकातों में सनल को ऐसा लग गया था कि माना उसके लिए ही बनी है जिहां सुनल अपने दोस्तों से एक पार्टी रखने की request की और माना को भी invite किया सुनल और माना एक लंबी राइट को निकल लिए और फिर एक दूसरे के साथ quality time spend किया माना का नाम मोनिशा कादरी था जिहां माना Muslim और पंजाबी family से आती थी जब सुनल करनाटक के तुलू स्पिकिंग बंट कमिनिटी से आते थे धार्मिक बेवाओं के कारण दोनों का परिवार इस शादी को राजी नहीं था दोनों को शादी के लिए अपने परिवार को मनाने में नौ साल का वक्त लग गया दोनों का एक दूसरे के प्रती प्यार विश्वास ही था जिसने उनका हमेशा साथ दिया जिहां परिवार को पीछे हटना ही पड़ा शुनल सेटी ने माना शेटी से 25 दिसंबर 1991 को क्रिस्मस के सुब अवशर पर शादी की जिहां इस शादी से उन्हें आथिया सेटी नाम की एक बेटी और अहान शेटी नाम का एक बेटा है आथिया बॉलिवुड में डेब्यू कर चुकी है और क्रिकेटर एल राहुल संग उनके रिलेशनशिप के भी चर्चे हैं वहीं अहाँ शेटी की बात करें तो वह जल्दी अपना जेब्यू बॉलिवुड में करने वाले है जी हां माना शेटी के प्रोफेशनल फ्रेंट पर गौर करें तो वह एक बिजनस वोमन है एक डिज जराती मिसलिम थे वहीं उनकी माँ विपला हिंदी धर्म से थी जी हां आपको बता दे कि वो एक शोशल एक्टिविस्ट थी माना आर हाउस के नाम से मुंबई में एक लाइफस्टाइल स्टोर चलाती हैं वे अपने पती सुनल शेटी संग संयूक्त रूप से रियल मुंबई में 21 लग्जीरियस विला बनाए जा चुके हैं इसके अलावा माना सेवडी चुल्डरन नाम के एंजियो से भी जुड़ी हुई हैं वे एराइस नाम से एक एक्जिवीशन भी अरेंज करती हैं इनके पैसे से जरुरत मंद महिलाओं की सहायटा की जाती हैं यही न अब थोड़ा इनकी लव चोरी पर भी नजर डाल लेते हैं जिहां सुनल शेटी का जन्म 11 अगस्त 1961 को मैंगलोर करनाटक के मुल्की में हुआ था सुनल दक्षिन भारती हैं जबकि उनकी पतनी गुजडात के एक मुसलिम परिवार से हैं हाला कि माना हाफ मुसलिम और हाफ पंजाबी थी उनका असली नाम मोनेशा कादरी था जिहां सुनल शेटी एक बार पेस्ट्री शॉप पर गए वे थे वहीं पर माना भी कुछ लेने गई थी माना को पहली नजर में देखकर ही सुनल उनके दिवाने हो गए थे माना भी जब उनको लिफ्ट नहीं दिया तो उ माना की छोटी बेहन से उन्होंने दोस्ती कर ली और अपने एक कॉमन फ्रेंड के जरिये माना तक महचने का प्रियास करने लगे इसके बाद सुनल और माना की कई मुलाकाते बेहन ने करवाई आक्टर को इस बात का एहसास हो चुका था कि माना ही वो लड़की है जिसके दोस्त के घर पाती रखवाई थी और उसमें माना को इन्वाइट किया था वही माना और सुनल शर्टी अलग-अलग धर्मों से तालुक रखते थे इसलिए तय था कि उनकी शादी में अर्चने तो आएंगी दोनों के परिवारों को लगता था कि अलग-अलग धर्म का होने की वज़े से उनकी शादी लंबी नहीं चल पाएगी मगर कपल अड़ा रहा और दोनों को अपने परिवारों को मनाने में 9 साल का वक्त लगा 9 साल बाद 1991 में दोनों के परिवार ने शादी की मनजूरी दी तब जाकर सुनल और माना शादी के बंधन में बंदे इसके बाद सुनल ने बॉल्लवुड में एंट्री की और पहली ही फिल्म से आक्शन हीरो की अपनी पहचान उन्होंने कायम कर ली इस लिहास से भी वो माना को अपने लिए लखी बांगते थे माना शेटी ने एक इंटर्व्यू में कहा था कि साथ में मिलकर चीजे करना कपल को जोड़े रखने में मदद करता है आप जैसे दिखते हैं या जो करते हैं उसमें आपसी अट्राक्शन और एकसाइटमेंट बनाए रखना जरूरी है किसी भी साथी को एक दूसरे पर डिपेंड नहीं होना चाहिए नहीं तो कपल एक दूसरे को बोज समझने लगता है एक बार सुनल शेटी से एक सवाल किया गया था कि शादी शिदा होने के बाद भी उनका नाम कई आक्टरसस के साथ जुड़ा तो क्या उनका कभी किसी के प्रती अट्राक्षन रहा है इस सवाल पर सुनल ने कहा था कि मेरे साथ जब भी ऐसा होता है तो मैं खुछ से सवाल करता हूँ कि क्या यह कुछ पलो का अट्रेक्शन है इस काबिल है कि मैं सब कुछ दाओ पर लगा दूँ जाहिर सी बात है कि इसका जवाब ना ही होता है वही माना शेटी ने भी एक इंट्रव्यू में इस बात पर जोर दिया था कि कपल को आपस में कम्मुनिकेशन गैप नहीं देना चाहिए कम्मुनिकेशन जहां होता है वहां रिष्टे लंबे चलते हैं कपल को एक दूसरे की सारी बात एक दूसरे से शेयर करनी चाहिए जहां बात खुद माना शेटी ने अपने इंट्रव्यू में बताई थी कि वहीं शनल शेटी और उनकी पत्नी माना शेटी की शादी को 29 साल हो चुके हैं और इस कपल के बीच आज भी वही प्यार और चार्म कायम है कपल के दो बच्चे भी और उनकी बेटी आथिया भी फिल्मों में आ चुकी है जहां बेटा जल्द ही डेब्यू भी करने वाला है आपने देखी अभी ये रिपोर्ट आपने जाना माना शेटी के बारे में कि आखिर माना शेटी है कौन सुनल शेटी और माना शेटी की लव स्टोरी आखिर कैसे स्टार्ट हुई और कैसे अब ये दोनों एक बेटी और एक बेटे के माता पिता भी है जहां इनकी बेटी फिल्मों में डेब्यू कर चुकी है वही इनका बेटा भी जल्द ही फिल्मों में डेब्यू करने वाला है फिलाल इस रिपोर्ट को लेकर आपका क्या कहना है कमेंट बॉक्स में बताएं जुड़े रही हमारे साथ लाइक करें सब्सक्राइब करें और बेल आइकन दबाना बिल्कुल ना भूलें